हेलो एंड वेलकम एवरीवन, आप सभी का स्वागत है The Online Guru में। मैं हूं SUNIL SHARMA और आज के इस सेशन में RIMC दिसंबर 2021 का जो पेपर कंडक्ट हुआ है आज 18th ऑफ दिसंबर 2021 को, इसका हम सभी सॉल्यूशन देखने वाले हैं। पार्ट नंबर थर्ड है, इसके पहले के 20 क्वेश्चंस को पार्ट 1 और पार्ट 2 में ऑलरेडी मैं अपलोड कर चुका हूं, उन सभी को भी आप लोग देखिए। इन सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर दिए गए हैं। और अगर आप भी हमारे साथ जुड़कर ऑनलाइन प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो 7737653468 के थ्रू आप इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। तो आइए इन सॉल्यूशंस को देखते हैं कि इन क्वेश्चंस को कैसे यहाँ पे सॉल्व किया जाएगा और कैसे आप अपने मार्क्स डिटरमाइन कर सकते हैं कि आपको अराउंड कितने मार्क्स वहां पे मिले होंगे। देखिए, आपको कहा गया है following pie chart represent a total number of 1800 teachers. ये सारे कितने हैं? 1800 हैं। If 2/9 of the teacher who teach physics is female, तो सबसे पहले तो निकालो फिजिक्स पढ़ाने वाले कितने हैं। तो 1800 मल्टीप्लाइड बाय फिजिक्स परसेंटेज में है तो अपॉन 100। ये क्या है? ये फिजिक्स पढ़ाने वाले हैं। तो देखो डबल जीरो से डबल जीरो काटा, बचा क्या आपके सामने 18 मल्टीप्लाइड बाय 17, तो 306 जो है ये टोटल क्या है, फिजिक्स पढ़ाने वाले हैं। अब इनमें से भी क्या बोला है, 2/9, दैट मीन्स 2 अपॉन 9 इनमें से जो है वो क्या है, फीमेल है। तो फीमेल कितने हैं? तो भैया सीधा सिंपल सा क्वेश्चन है, 306 मल्टीप्लाइड बाय 2, उसे डिवाइड कर दो 9 से, तो टोटल कितनी हो जाएंगी 68। ये क्या है, फीमेल है। Then number of male physics teacher, अब मेल फिजिक्स टीचर कितने होंगे भैया? फिजिक्स में टोटल टीचर कितने थे, 306, तो 306 में से अगर 68 फीमेल हैं तो मेल कितने होंगे? तो सीधा सिंपल सा है 306 माइनस 68, तो कितने आ जाएंगे 238। तो यहाँ पे मैं इजीली लिख सकता हूँ कि 238 जो है वो मेल है। तो क्वेश्चन क्या पूछा है, the number of male physics teacher is approximately what percent of the total number of teacher who teach chemistry. तो केमिस्ट्री के टोटल नंबर का, तो भैया केमिस्ट्री का टोटल निकालो पहले, तो 1800 का 23 अपॉन 100, दो जीरो से दो जीरो काटा, 18 मल्टीप्लाइड बाय 23, तो कितने हो जाएंगे सर, 414 हो जाएंगे। ये 414 का व्हाट परसेंट इज 238, ठीक है, दोबारा पढ़ दे रहा हूं। Then number of male physics teacher जो क्या है 238 is approximate what percent of the total number of teacher who teach chemistry. Chemistry पढ़ाने वाले टोटल कितने हैं, 414, तो इसका x परसेंट, तो लिखता हूँ 414 multiplied by x upon hundred is equals to two thirty eight. तो x की value two thirty eight multiplied by one hundred upon four one four. इसको सॉल्व करते ही आपके सामने क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। Two thirty eight divided by four one four multiplied by one double zero, तो अप्रॉक्स जो वैल्यू आएगी वो fifty seven point forty eight percent यहाँ पे आ जाएगी। Two thirty eight multiplied by one double zero divided by four one four, तो 57.48 के अप्रॉक्स आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, क्या पूछा जा रहा है, a man borrowed a certain sum of money and paid it back in two years in two installment three thousand and two three six two point five. Rate of interest five percent है और कंपाउंड इंटरेस्ट है, तो आपको बताना है what sum did he borrowed. तो मान लेते हैं he borrowed a sum that is P. तो ऐसे में आफ्टर वन ईयर क्या हो जाएगा, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ आफ्टर वन ईयर, भैया सम पी था, अब फाइव परसेंट के हिसाब से मैं क्या कर सकता हूँ, P multiplied by one hundred and five upon one hundred, तो अमाउंट जो है वो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन अपॉन ट्वेंटी हो जाएगा। ठीक है, अमाउंट क्या हो जाएगा, ट्वेंटी वन अपॉन ट्वेंटी हो जाएगा। अब यहाँ पे इसको क्या कहा गया कि भैया उस पर्सन ने कितने चुकाए हैं, थ्री थाउजेंड रुपीज चुका दिए हैं। ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे बताइए सेकेंड ईयर के लिए प्रिंसिपल क्या हो जाएगा, तो सेकेंड ईयर के लिए जो प्रिंसिपल होगा वो twenty one upon twenty P में से थ्री थाउजेंड चुकाने के बाद जो बचेगा वही तो होगा। ठीक है, तो सेकेंड ईयर का प्रिंसिपल आपके सामने है। और क्या बोला गया है, इसका भी फाइव परसेंट लगा के आप इतने रुपए चुकाते हो, तो that means twenty one upon twenty P minus three thousand multiplied by five percent पे क्या होगा, ट्वेंटी वन अपॉन ट्वेंटी, और ये किसके इक्वल है, two three six two point five के यहाँ पे इक्वल है। अब कुछ नहीं करना, इसी को सॉल्व करोगे और पी की वैल्यू आपके सामने आ जाएगी। तो देखिए जब आप इसे यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो आपके सामने क्या हो जाएगा, सबसे पहले तो ट्वेंटी वन अपॉन ट्वेंटी को दूसरे साइड भेज देंगे, तो twenty one upon twenty P minus three thousand is equals to two three six two point five था, पॉइंट हटा के नीचे टेन लगा देता हूँ, यहाँ ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी वन कर देता हूँ। ठीक है, जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये अराउंड आ जाएगा twenty one upon twenty P minus three thousand is equals to two two five zero. तो twenty upon twenty, twenty one upon twenty P Is equals to two two five zero plus का थ्री थाउजेंड। तो यहाँ पे देखिए आगे सॉल्व करता हूँ, twenty one upon twenty P is equals to five thousand two hundred and fifty. तो पी की वैल्यू क्या होगी, five thousand two hundred and fifty multiplied by twenty upon twenty one. इसे जब आप सॉल्व करेंगे तो आंसर क्या आ जाएगा, दैट इज फाइव थाउजेंड रुपीज। तो कितने रुपी आ, उसने बोरो किए थे, तो आपका सिंपल सा आंसर है फाइव थाउजेंड रुपीज। क्वेश्चन दिया गया है कि एक सॉलिड सिलेंडर है जिसका टोटल सरफेस एरिया 462 मीटर स्क्वायर है। अच्छा, टोटल सरफेस एरिया का सर फॉर्मूला क्या होता है, तो it is two pi R bracket में एच प्लस आर होता है। तो यहाँ पे इसे सॉल्व करता हूँ, टू पाई आर ब्रैकेट में H plus R is equals to four sixty two. जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपके सामने क्या आ जाएगा, आपके सामने एक वैल्यू आएगा टू मल्टीप्लाइड बाई पाई की जगह twenty two upon seven multiplied by R bracket में H plus R is equals to four sixty two. तो R H plus R is equals to four sixty two multiplied by seven divided by twenty two into two forty four. अब ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करो तो आर एच और आर स्क्वायर हो जाएगा और R H plus R square is equals to, अब आपके सामने एक अलग वैल्यू है that is four hundred and sixty two multiplied by seven जो हो जाएगा around three thousand two hundred thirty four divided by forty four. तो आपके सामने जो वैल्यू आएगा वो अराउंड सेवेंटी थ्री पॉइंट फाइव आ जाएगा। अब आगे क्या कह रहा है, if the curved surface area, ठीक है, अब कर्व्ड सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, तो sir two pi R H होता है, it is two pi R H होता है। वो कितना है, वन थर्ड है टोटल सरफेस एरिया के, और टोटल सरफेस एरिया कितना था फोर सिक्सटी टू, तो फोर सिक्सटी टू का वन थर्ड मतलब डिवाइडेड बाई थ्री, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा वन फिफ्टी फोर के। तो लिखा मैंने two pi R H is equals to one fifty four, तो two multiplied by twenty two upon seven multiplied by R H is equals to one fifty four. यहाँ पे जब सॉल्व करोगे तो R H is equals to one fifty four multiplied by seven ऊपर चला जाएगा और ये फोर्टी फोर नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो आर एच की जो वैल्यू आपके सामने आएगी वो होगी one fifty four multiplied by seven divided by forty four, जो कि अराउंड होगा ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव के। अब ये जो आर एच की वैल्यू है अगर मैं इधर पुट कर देता हूँ तो twenty four point five plus R square is equals to seventy three point five, तो R square is equals to seventy three point five minus twenty four point five, तो आर स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, तो यहाँ पे seventy three point five minus twenty four point five, ठीक है, क्या हो जाएगा seventy 3.5 माइनस 24.5 जो कि किसके इक्वल होगा, 49 के। तो आर की वैल्यू क्या है सर, 7 है, निकाल ली हमने। अब यहाँ पे बोला क्या है, देन फाइंड द वॉल्यूम। अच्छा, वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, यहाँ तो सारे फॉर्मूले एक साथ लगवा रहा है, तो वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो आर तो आपको पता चल गया, एच तो नहीं पता चला, तो एच के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको वैल्यू पुट करनी पड़ेगी। चलिए इसमें अगर मैं आर की वैल्यू पुट करूं तो 7 multiplied by H is equals to 24.5, तो H is equals to 245 upon 10 कर देता हूं। ये 7 अपॉन 1 था तो इसको 1 अपॉन 7 कर देता हूं, तो एच की वैल्यू भी मेरे पास आ जाएगी। ठीक है, 245 डिवाइडेड बाई 7 तो होता है 35 और डिवाइडेड बाई 10 तो इट इज 3.5। तो एच की भी वैल्यू आ गई, आर की भी आ गई। अब निकालो सर वॉल्यूम। वॉल्यूम क्या होगा, पाई आर स्क्वायर एच, पाई की जगह 22 upon 7, R square it is 7 multiplied by 7 और एच क्या है 3.5, तो 35 अपॉन 10 भी लिख सकते हैं। 7 से 7 काटा, बचा क्या 22 multiplied by 7 multiplied by 35 upon 10। सीधा सिंपल सा वैल्यू है आपके सामने। तो 22 मल्टीप्लाइड बाई 7 मल्टीप्लाइड बाई 35 और डिवाइडेड बाई 10, तो आंसर क्या हो जाएगा 539। It is 539 metre cube, sorry volume है तो क्यूब होगा, तो आपका आंसर है 539 मीटर का cube. A bucket of 15 liter is filled through a tap at the rate of 1 liter per minute. After 5 minutes, the bucket develop a crack. अच्छा, 15 लीटर की बकेट है, आप इसे 1 लीटर पर मिनट में फिल कर रहे हैं, तो 5 मिनट में आपने कितना फिल किया, तो देखो 5 मिनट के अंदर आप 5 मल्टीप्लाइड बाई 1 5 लीटर फिल कर चुके हैं, तो रिमेनिंग कितना है, तो सर रिमेनिंग जो हो गया आपका वो हो गया 10 लीटर। सीधा सिंपल सा यही तो है कि रिमेनिंग क्या है सर, 10 लीटर है। अच्छा, the bucket develop a crack with a leak rate is 10 M L per second. अच्छा, लीक क्या है सर, लीक यहाँ पे है 10 एम एल पर सेकेंड, मिनट में कन्वर्ट कर लूं मैं इसे, ज़्यादा सिंपल होगा। तो 10 मिलीलीटर पर सेकेंड है, तो भैया पर सेकेंड तो मिनट में मल्टीप्लाइड बाई 60, तो 60 मल्टीप्लाइड बाई 10 दैट इज 600 एम एल क्या हो जाएगा पर मिनट यहाँ पे आपकी लीकेज हो रही है, करेक्ट है। आपका जो रिलेटिव टाइम अगर मैं यहाँ पे निकालूं तो आपको भरना कितना है, 10 लीटर्स। किस रेट से भर रहे हैं आप, 1 लीटर पर मिनट, यानी कि मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ कि 1 लीटर पर मिनट को जब हम सॉल्व करेंगे तो ये 1।
थाउजेंड मिलीलीटर होता है पर मिनट, करेक्ट है। टेन है तो ten multiplied by one thousand millilitre आपको फिल करना है, करेक्ट है यहाँ पे। अब आप जब फिल करते हैं तो वन मिनट में आप जब फिल करते हैं कितना फिल करते हैं सर? हम वन थाउजेंड मिलीलीटर को फिल करते हैं, लेकिन लीक हो जाता है। लीक कितना हो जाता है सर? सिक्स हंड्रेड मिलीलीटर लीक हो जाता है। तो रिमेनिंग कितना फिल करते हो? फोर हंड्रेड मिलीलीटर इन वन मिनट आप फिल करते हो, करेक्ट है यहाँ पे। अब बताइए find the time required to fill the bucket. Bucket में कितना पानी भरना है सर? यहाँ पे टेन मल्टीप्लाइड बाई वन थाउजेंड, तो टेन मल्टीप्लाइड बाई वन थाउजेंड फिल करना है। अपॉन में कितनी देर में भरते हैं? तो सर वन मिनट में हम फोर हंड्रेड, एक जीरो मैंने ज़्यादा लगा लिया, हम वन मिनट में फोर हंड्रेड एम एल पानी भर देते हैं। सिंपल है, सॉल्व करोगे आंसर आएगा। देखो यहाँ पे वन जीरो से आपने वन जीरो निकाला, इस वन जीरो से वन जीरो निकाला, फोर वन ज़ा फोर और ये ट्वेंटी फाइव, तो आपको ट्वेंटी फाइव मिनट का यहाँ पे टाइम लगने वाला है इसे फिल करने में। अजय ने डोनेट किए one upon ten of his money to a school, तो अजय ने स्कूल को कितना दे दिया? तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ वन अपॉन टेन, ठीक है। वन अपॉन टेन किसका? एक्स का, तो यहाँ पे अंडरस्टूड होगा एक्स अपॉन टेन, ठीक। अब one upon six of the remaining, भैया वन अपॉन टेन स्कूल को दे दिया, तो बात करेंगे रिमेनिंग की, तो रिमेनिंग कितना हो जाएगा सर? नाइन अपॉन टेन, मतलब नाइन एक्स अपॉन टेन। ये जो रिमेनिंग है इसका वन अपॉन सिक्स किसे दे दिया? स्कूल को, तो इसका वन अपॉन सिक्स जो गया वो किसको गया? स्कूल के बाद चर्च को गया, तो ये अमाउंट चर्च के पास गया। एंड द रिमेनिंग, अब वही वाली बात आती है भैया कि नाइन एक्स अपॉन टेन का वन अपॉन सिक्स दे दिया, तो रिमेनिंग कितना? फाइव अपॉन सिक्स, ये आपका जो है वो रिमेनिंग अमाउंट है। इसे डिस्ट्रीब्यूट किया है equally to his two children, दो लोगों में बांटा है, ठीक है, डिवाइडेड बाई टू, तो मतलब मल्टीप्लाइड बाई वन अपॉन टू कर दूं। ये एक बच्चे को मिला है और ये किसके इक्वल है? सेवेंटी फाइव थाउजेंड के। तो सीधा simple nine x upon ten multiplied by five upon six multiplied by one upon two is equals to seventy five thousand. अब इसे सॉल्व कर दो, ओरिजिनली इसके पास कितने थे, आंसर आ जाएंगे। देखो फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन। तो ऊपर क्या है आपके पास? Three x upon two to ज़ा फोर टू ज़ा eight is equals to seventy five thousand. X is equals to seventy five thousand multiplied by eight divided by three, three one ज़ा थ्री, ट्वेंटी फाइव थ्री ज़ा सेवेंटी फाइव, तो twenty five thousand multiplied by eight. तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी सर? 25 मल्टीप्लाइड बाई 8 क्या होता है? 200 होता है, और पीछे कितने जीरो हैं सर? तीन जीरो हैं, तो वन टू थ्री जीरो और लगा दो, तो x की वैल्यू कितनी आई? टू लाख रुपीज आई। तो ओरिजिनली इसके पास कितने रुपए थे? दो लाख रुपए थे। ओम ने स्टार्ट किया है एक बिजनेस और उसके लिए उसने इन्वेस्ट किया है two lakh fifty thousand. During the first three successive years उसने प्रॉफिट लिए हैं five percent, ten percent, twelve percent per annum. If in each year the profit was added to the capital and at the end of the previous year, calculate his total profit. भैया बड़ा ही गजब का क्वेश्चन। इसने क्या किया, हर साल अपना जो प्रॉफिट था उसे ऐड किया। तो आपका जो लिखने का पैटर्न होगा वहां पे आप टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का फाइव परसेंट निकालोगे और ऐड करोगे, ठीक है, क्योंकि आपको वहां पे लिख के दिखाना है। मुझे यहाँ पे डायरेक्टली आपको आंसर्स बताने, इसलिए मैं डायरेक्टली क्या करता हूँ, आप जो स्टेप्स लोगे उसे मैं एक साथ दिखाता हूँ। Two lakh fifty thousand multiplied by five, first year में फाइव परसेंट का प्रॉफिट था तो मैं hundred plus five, one hundred five upon hundred कर दूंगा, ठीक है। जो अमाउंट आएगा वो टू फिफ्टी में जुड़ा हुआ ही आएगा। अगले साल इसे क्या मिला, आ, तो नहीं, wait a minute, calculate his total profit after three year ना, ठीक है, टोटल प्रॉफिट निकल जाएगा, ठीक। अब यहाँ पे ये निकल गया है आपके सामने। फिर जो आया उसमें वन वन टेन अपॉन हंड्रेड करूंगा, टेन परसेंट ऐड करके, और फिर one one two upon hundred करूंगा, ठीक है। टोटली आपके सामने जो है वो प्रॉफिट आ जाएगा। लेट्स से दो जीरो से दो जीरो काट दिया, फिर दो जीरो से दो जीरो काट दिया, एक जीरो से एक जीरो काट दिया, फिर फाइव से अगर देखूंगा फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टू वन ज़ा टू, देन फाइव टू ज़ा टेन, ट्वेल्व सिक्स हो गया, ठीक है। तो five multiplied by one hundred five, ठीक है, उसके बाद मल्टीप्लाइड बाई इलेवन, उसके बाद मल्टीप्लाइड बाई फिफ्टी सिक्स, तो कितना हो जाएगा three lakh twenty three thousand four hundred. ये इसका क्या हुआ, अमाउंट आया कब, तीन साल के बाद में। ओरिजिनली अमाउंट कितना था, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड। अब टोटल प्रॉफिट कितना है, तो भैया माइनस कर दो ओरिजिनल अमाउंट को इसमें से, ठीक है, थ्री लाख ट्वेंटी थ्री थाउजेंड में से टू लाख फिफ्टी थाउजेंड माइनस करना है, तो three two three four zero zero minus two five zero, फिर वन टू थ्री जीरो, तो सीधा सीधा सा आंसर seventy three thousand four hundred rupees होगा। ये तब मैं कर रहा हूँ जब मुझे सिर्फ आपको आंसर बताना है कि इसका आंसर क्या था, अदरवाइज आप इसे स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करोगे, ठीक है, और स्टेप बाय स्टेप ऑलरेडी आपको मैं पढ़ा चुका हूँ।
If seven men working six hours a day take twelve day to complete a task, then how many days will three men working eight hour will take? तो याद करो एम डी एच का फॉर्मूला याद आया, is equals to M two D two H two में हम लोग लिखते थे। अब देखो सेवन मैन ये लो, सिक्स आवर्स ये लो, twelve days is equals to how many days, तो सर डी की जगह कुछ नहीं रखूंगा, एक्स ले लेता हूँ। थ्री मैन एट आवर, तो एक्स की वैल्यू निकालनी है, seven multiplied by six multiplied by twelve divided by three multiplied by eight is equals to eight x. Three one ज़ा थ्री, ये फोर टाइम्स, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, टू वन ज़ा टू, ये थ्री टाइम्स, तो एक्स की वैल्यू सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन। तो हाउ मेनी डेज, तो सर ट्वेंटी वन डेज यहाँ पे लगने वाले हैं। ठीक है, बड़ा ही सिंपल सा आंसर है। आपको यहाँ पे एक पाई चार्ट बनाना है और डेटा आपके सामने गिवन है। Sleep, school, homework, play and others में आपका जो चाइल्ड का टाइम है वो कितना स्पेंड होता है। तो देखो पहले तो टोटल करो, एट और टू टेन, टेन और सिक्स सिक्सटीन और फोर ट्वेंटी और फोर ट्वेंटी फोर आवर्स, मतलब टोटल को कन्वर्ट करना है। अच्छा, एक पाई चार्ट में अगर हम लोग बात करें तो कितने डिग्री होते हैं सर? 360 डिग्री होते हैं। तो पहले तो मुझे एंगल फाइंड आउट करना है, तो 360 मल्टीप्लाइड बाई 8 बाई 24। स्कूल के लिए क्या होगा? 360 मल्टीप्लाइड बाई 6 बाई 24। होमवर्क के लिए क्या होगा? 360 मल्टीप्लाइड बाई 4 बाई 24। प्ले के लिए क्या होगा? 360 मल्टीप्लाइड बाई 4 बाई 24। और अदर्स के लिए क्या होगा? 360 मल्टीप्लाइड बाई 2 अपॉन 24। ठीक है, सॉल्व करेंगे और यहाँ पे सीधा सीधा सा आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे डिवाइड किससे करना है? 24 से, तो ये ऑलवेज 15 टाइम डिवाइड होगा। ठीक है, हर जगह क्या आ जाएगा? 15 आ जाएगा, यहाँ पे 15 आएगा और यहाँ पे 15 आएगा। अब आपके सामने सीधा सा है 15 मल्टीप्लाइड बाई 8, तो स्लीप में कितना 120 डिग्री का एंगल बनाओगे। यहाँ पे 15 मल्टीप्लाइड बाई 6 है, दैट मीन्स 90 डिग्री का एंगल बनाओगे आप स्कूल के लिए। उसके बाद आपको क्या करना है, 15 multiplied by 4 that is 60 degree का एंगल बनाओगे। यहाँ पे अगेन 60 डिग्री का एंगल बनाओगे और यहाँ पे 30 डिग्री का एंगल बनाओगे। तो आपको एक सर्कल बनाना है, यहाँ पे एक लाइन खींचनी है। अब सबसे पहला काम आपको क्या करना है, तो चलो मैं आइडिया देता हूँ आपको 120 डिग्री स्लीप का। तो यहाँ से आप मेजर करोगे 120 डिग्री और आपका लमसम मानता हूँ मैं यहाँ पे आया। ठीक है, तो आप यहाँ पे लिखोगे 120 डिग्री क्या है, ये स्लीप है। अब उसके बाद क्या करना है, 90 डिग्री आपको लेना है। ठीक है, 90 डिग्री आपको लेना है, तो ये मैं मान लो यहाँ करता हूँ, ये आपका 90 डिग्री है और ये 90 डिग्री किसके इक्वल है, तो सर 90 डिग्री हमारा इक्वल था स्कूल के, तो ये लो भैया स्कूल हो गया। अगेन जब आपको 90 ये बना लिया स्कूल का, अब आपको क्या बनाना है, ये 60 और 30 90 बनाना है, तो अप्रॉक्स ये मानते हैं 90 होगा और ये बचा हुआ क्या होगा, 30 होगा। तो ये 30 क्या है आपका, अदर है। अब यहाँ पे आप जैसा भी बनता है, आप 60 60 अगर इसे बांटते हैं 60 और 60, तो एक तो हो जाएगा आपका होमवर्क और एक हो जाएगा आपका 60 डिग्री फॉर प्ले। तो आप ऐसे पर्टिकुलर एंगल को मेजर करके यहाँ पे एक पाई चार्ट बना सकते थे। Two pipes A and B can fill a tank in 24 minute and 32 minute. Both the pipe are open together. After how much time pipe B should be closed so that the tank is full in 9 minute? ठीक है, अब यहाँ पे अगर टैंक पाइप ए की बात करूं तो 24 मिनट में कंप्लीट करता है, तो ए जो है ये इन वन मिनट अगर बात करें, ए जो है वो वन मिनट में कितना भरेगा, तो सर वन अपॉन ट्वेंटी फोर को फिल कर देगा। जबकि बी वन मिनट में कितना फिल करता है, तो सर वन अपॉन थर्टी टू को फिल करता है। दोनों मिला के वन अपॉन ट्वेंटी फोर और वन अपॉन थर्टी टू को फिल करते हैं। ठीक है, ट्वेंटी फोर और थर्टी टू का एलसीएम निकालते हैं, टू से यहाँ पे ट्वेल्व, टू से यहाँ पे सिक्सटीन, देन फोर से यहाँ पे थ्री और फोर, तो फिर थ्री और फोर होगा तो फोर टू ज़ा एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाइड बाई फोर आ जाएगा, दैट इज नाइन्टी सिक्स। तो नाइन्टी सिक्स आपका एलसीएम आ गया। उसके बाद यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो 24 से 96 कैसे आया था, तो फोर टाइम्स। फिर उसके बाद अगर देखेंगे 32 से, ठीक है, four four eight, eight three ज़ा thirty two, just a minute, eight four ज़ा थर्टी टू, तो थ्री टाइम्स, तो कितना सेवन अपॉन नाइन्टी सिक्स ये एक मिनट में कंप्लीट कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, नाइन मिनट में टैंक को फुल करना है। क्या करना है, नाइन मिनट में टैंक को फुल करना है, तो कितनी देर बाद आपको बी को क्लोज करना है, ये सिंपल सा क्वेश्चन है। अब सपोज करो यहाँ पे कि जो कंबाइंड में है ये कितनी देर चलेगा, ठीक, मान लेते हैं कंबाइंड में ये चलता है एक्स मिनट, कंबाइंड में ये चलता है एक्स मिनट, तो ओनली ए कितनी देर चलेगा, नाइन माइनस एक्स, यही तो होगा। अब यहाँ पे अगर कंबाइंड में एक्स चलता है तो seven upon ninety six multiplied by x plus remaining सिर्फ ए चलेगा ना, तो ए की इफिशियंसी वन अपॉन ट्वेंटी फोर है, मल्टीप्लाइड बाई नाइन माइनस एक्स हो जाएगा, और दोनों किसके इक्वल हैं, सर वन के इक्वल हैं। दोनों कंप्लीट कर देंगे तो मतलब वन हो जाएगा, इसी को सॉल्व कर दो, एक्स की वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ पे seven x upon ninety six plus इसे सॉल्व करेंगे तो आपके सामने क्या आएगा, one upon twenty four multiplied by nine, तो नाइन अपॉन ट्वेंटी फोर minus x upon twenty four is equals to one, correct है। थोड़ा सा इसे सिंप्लीफाई करने की कोशिश करें तो सेवन वन ज़ा सेवन, ट्वेंटी सिक्स नहीं, सिंप्लीफाई तो नहीं होगा, तो ट्वेंटी फोर और नाइन्टी सिक्स का जब आप एलसीएम निकालेंगे, ठीक है, ट्वेंटी फोर और नाइन्टी सिक्स का एलसीएम नाइन्टी सिक्स ही आ जाएगा। नाइन्टी सिक्स वन टाइम है तो it is seven x plus, अब यहाँ पे ट्वेंटी फोर कितने टाइम पे है सर, फोर टाइम पे है, तो नाइन फोर ज़ा thirty six minus twenty four again four time पे है तो it is four x is equals to one. तो इसे सॉल्व करके आप कैसे लिख सकते हैं, सेवन एक्स में से फोर एक्स गया तो three x plus thirty six is equals to ninety six, cross multiply कर दिया मैंने, three x is equals to ninety six minus thirty six, तो three x is equals to zero, nine में से थ्री गया तो सिक्स, तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी सिक्सटी डिवाइडेड बाई थ्री, तो x is equals to twenty, correct है। तो यहाँ पे अब आपको x यानी कि कंबाइंड में कितनी देर चलाना है, ट्वेंटी मिनट चलाना है, और फिर क्या कर देना है, बंद कर देना है b को, फिर अकेला जो है कौन, a उसे फिल कर देगा। क्वेश्चन में देखो, after how much time pipe B could be close so that the tank is full in nine minute, ठीक है, बी को कितनी देर बाद बंद कर दो कि बचा हुआ टैंक नाइन मिनट में फिल हो जाए, तो आफ्टर ट्वेंटी मिनट यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन बड़ा ही अच्छा और इंपॉर्टेंट था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा टिपिकल वन है, बट वन बाय वन एक एक स्टेप के थ्रू हम लोग इसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे वन बाय वन अगर स्टेप देखें तो पहला स्टेप क्या है, वन अपॉन एक्स की पावर ए प्लस एक्स की पावर माइनस बी प्लस का वन। अगर मैं इसे मल्टीप्लाई करूं x की power minus a upon x की पावर माइनस ए से, तब क्या होगा, ये हो जाएगा वन अपॉन में क्या आएगा वो देखिएगा, x की power minus a multiplied by x की पावर a प्लस x की पावर माइनस बी प्लस का वन। सॉल्व करूंगा तो ये x की पावर माइनस ए था, तो ये लो x की power minus a upon x की पावर a और x की पावर a प्लस हो जाएंगे, क्योंकि मल्टीप्लाई में आपको पता है क्या हो जाते हैं, प्लस हो जाते हैं, तो ये हो जाएगा डायरेक्टली x की पावर जीरो प्लस, अब देखो x की पावर माइनस बी, ठीक है, और x की पावर माइनस ए, तो माइनस ए प्लस बी यहाँ पे, और वो भी माइनस का b, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस का ए बी कर सकते हो आप, ठीक। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि ये माइनस का ए और माइनस का बी है। कब होगा माइनस का ए माइनस का बी, तो c is equals to minus a minus b हो जाएगा। तो यहाँ पे x की पावर आप c कर सकते हैं, प्लस x की पावर माइनस का a आपके सामने आ जाएगा। तो इसे जब सॉल्व करेंगे तो x की power minus a upon x की पावर जीरो का मतलब होता है वन, x की पावर c प्लस x की पावर माइनस ए आपके सामने आया। करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं। अगला स्टेप है वन अपॉन x की पावर b प्लस x की पावर माइनस सी प्लस का वन। इसे भी मैं मल्टीप्लाई करूंगा x की power minus b upon x की पावर माइनस बी से, तो क्या आएगा x की पावर माइनस बी अपॉन, अब x की पावर माइनस बी, x की power plus b plus x की पावर माइनस सी प्लस का वन अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो आपके सामने क्या हो जाएगा, तो देखिए इसको थोड़ा सा सॉल्व करते हैं। ये हो जाएगा x की power minus b upon x की पावर माइनस बी अपॉन, अब यहाँ पे x की power minus b plus b zero plus b और c, b और c किसके इक्वल होंगे, a के इक्वल होंगे, तो x की पावर a प्लस में यहाँ पे x की पावर माइनस का b हो जाएगा। इसे और आगे सॉल्व करो तो x की power minus b upon one plus x की पावर a प्लस x की पावर माइनस बी आ जाएगा। ये आपका पहला स्टेप था, ये आपका दूसरा स्टेप है। सेम एज थर्ड स्टेप को आप यहाँ पे सॉल्व करोगे तो x की पावर c प्लस x की पावर माइनस ए प्लस वन है, तो मल्टीप्लाई कर दो x की पावर c से और x की पावर माइनस सी से, तो आपके सामने क्या आएगा x की पावर माइनस सी, यहाँ पे हो जाएगा x की पावर माइनस सी, x की पावर c प्लस x की पावर माइनस ए प्लस का वन। सॉल्व करेंगे तो x की पावर माइनस सी और ये क्या हो जाएगा माइनस सी माइनस सी, तो x की पावर जीरो, a और c का मतलब क्या हो जाएगा x की पावर b हो जाएगा और यहाँ पे x की पावर माइनस सी आ जाएगा। फिर उसके बाद देखो x की power minus c upon one plus x की पावर b प्लस x की पावर माइनस सी, तीनों टर्म आ गए हैं तो आप लिख सकते हो x की power minus a upon one plus x की पावर c प्लस x की power minus a plus x की पावर माइनस बी अपॉन में, ठीक है, अपॉन के अंदर यहाँ पे क्या हो जाएगा, अब इसको आप लिख सकते हो कुछ इस टाइप से कि एक वन प्लस एक्स की पावर ए प्लस एक्स की power minus b plus x की power minus c upon one plus x की पावर बी प्लस एक्स की पावर माइनस सी। अब अगर यहाँ पे तीनों इक्वल होते तो, तो हम एलसीएम लेके आगे सॉल्व करते, लेकिन अब यहाँ पे इसको आगे सॉल्व करना पॉसिबल नहीं है, ठीक है, तो आप इसे डायरेक्टली यहीं पे छोड़ सकते हैं, यही आपका आंसर होगा। तो स्टूडेंट ये था हमारा आज का सेशन। आई होप आप सभी को इजीली समझ में आया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट या कोई क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। विद इन 24 आवर्स आपके सभी डाउट, सभी क्वेरीज को सॉल्व किया जाएगा। आई होप आपको ये सेशन हेल्प कर रहा है, इसलिए इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और हमारे साथ जुड़कर अपनी स्टडीज़ कंटिन्यू करने के लिए आप double seven three seven six five three four six eight पर WhatsApp के थ्रू मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।